Hello students and welcome you all in our online learning platform B H U Pathshala. तो आज का ये वीडियो जो होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड होगा। ये इस, इस सीरीज़ का दूसरा वीडियो है, पहला वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। तो ये एक सीरीज़ चल रही है जिसमें आपको दो हज़ार ग्यारह से लेकर बीस तक के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं वो आपको सॉल्व कराए जाएंगे। तो आप इस सीरीज़ को फॉलो कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। ये सीरीज़ का दूसरा वीडियो है, पहला वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, पहले उसे देख सकते हैं, उसके बाद इस, इस वीडियो को आप देख लें, इससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ही अच्छे से बनी रहेगी। तो आगे भी ये सीरीज़ जो है कंटिन्यू की जाएगी B H U पाठशाला द्वारा जब तक पूरे दस साल के क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं आज के आज कुछ नए क्वेश्चनों को देखेंगे और हम देखेंगे उनका सोल्यूशन भी हम लोग इसी वीडियो में देखेंगे और उन सोल्यूशनों के आसपास से कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं, कैसे प्रीवियस ईयर से उठा करके आपके अपकमिंग एग्जाम में जो क्वेश्चन फॉर्मेशन होता है वो उन सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे देखेंगे। तो अगर आपको एडमिशन लेना है B H U पाठशाला के ऑनलाइन कोर्सेज़ में तो आप इन नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has decided to have its capital at three places. निम्न में से किसने तीन स्थलों पर अपनी राजधानी तय की है? क्वेश्चन पूछ रहा है जैसे किसी भी प्रदेश की राजधानी होती है, उत्तर प्रदेश की मान लीजिए लखनऊ है, ओके, तो ऐसे ही, लेकिन ये तो एक ही राजधानी है, लेकिन कुछ ऐसे प्रदेश हैं जिनकी तीन तीन राजधानी है। कुछ क्या इंडिया में एक ही है, वो कौन सा है? आंध्र प्रदेश। ओके, इंडिया में कौन सा है? आंध्र प्रदेश ने तीन स्थानों पर अपनी राजधानी तय की है। अब वो तीन राजधानियाँ कौन कौन सी हैं, किस किस स्थानों पर हैं, इन सभी के बारे में हम और थोड़ा आंध्र प्रदेश का इतिहास जानने की कोशिश करेंगे ताकि क्वेश्चन जो फॉर्मेशन हो तो कहीं से भी ये इस क्वेश्चन के इर्द गिर्द भी अगर आपके अपकमिंग एग्जाम में पूछे तो आप उसे छोड़कर ना आए। तो आंध्र प्रदेश ने तीन राजधानियाँ डिक्लेयर की हैं। ओके, तो कौन कौन सी हैं तीन राजधानियाँ? पहली है विशाखापट्टनम, दूसरी है कुरनूल और तीसरी है अमरावती। ओके, विशाखापट्टनम जो होगी एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगी, एग्जीक्यूटिव मतलब कार्यकारी। कुरनूल जो होगी जुडिशियल यानी न्यायिक राजधानी होगी और अमरावती लेजिस्लेटिव यानी वैधानिक राजधानी होगी। ओके, वैधानिक राजधानी होगी। लेजिस्लेटिव लेजिस्लेटिव का काम होता है लॉ बनाना। जितने भी एमपी जो जाते हैं, एमपी अगर स्टेट लेवल की बात करेंगे तो वो लेजिस्लेटिव का फॉर्मन फॉर्मेशन करते हैं सेंट्रल लेजिस्लेटिव का। और स्टेट लेजिस्लेटिव पर आ जाएंगे तो जितने भी एमएलए होते हैं वो स्टेट लेजिस्लेटिव का फॉर्मेशन करते हैं, M L A member of legislative assembly. Okay, तो ये चीज़ हो जाता है। ओके, तो यहीं पे जुडिशियल हो जाएगा। एग्जीक्यूटिव क्या होता है? एग्जीक्यूटिव इसी लेजिस्लेटिव कैपिटल के पंद्रह परसेंट से, जनरली पंद्रह ही परसेंट होता है, लेकिन कुछ केसेस में आपको एक्सेप्शन भी देखने को मिलेगा। तो इसी लेजिस्लेटिव से मिलकर निकल करके पंद्रह परसेंट एग्जीक्यूटिव बनते हैं, जिसमें मंत्री लोग ये सब आते हैं। जुडिशरी क्या होती है? जुडिशरी एक अलग ही चीज़ है, ये कहीं ये संसद इन सभी चीज़ों से बिल्कुल भी रिलेट नहीं करती। तो लेजिस्लेटिव का काम क्या होता है? लॉ को बनाना।
एग्जीक्यूटिव का काम क्या होता है? लॉ को लागू करवाना। जुडिशियल का काम क्या होता है? जुडिशरी का काम क्या होता है कि लॉ की रक्षा करना, उसकी देखभाल करना। तो ये तीन चीज़ें हैं, तीन मुख्य बॉडी होती हैं किसी भी स्टेट के फॉर्मेशन के लिए। ओके, तो ये चीज़ हो जाती है। तो ये तीन राजधानियां हैं। विशाखापत्तनम जिसमें एग्जीक्यूटिव और कैपिटल है, जितने भी एग्जीक्यूटिव यानी मंत्री लोग होंगे यहीं पे रहेंगे। कुरनूल जो है जुडिशियल यानी हाई कोर्ट होगा यहाँ पे आंध्र प्रदेश का। ओके, अमरावती जो है ये लेजिस्लेटिव होगी, यानी यहाँ पे एक हिसाब से बोल सकते हैं इस स्टेट की संसद बैठेगी, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओके, इस स्टेट की संसद बैठेगी। स्टेट की संसद को हम लोग बोलते हैं राज्य की विधायिका, राज्य की विधायिका। अब थोड़ा आंध्र प्रदेश के इतिहास के बारे में जान लेते हैं, थोड़ा पीछे चलेंगे और देखेंगे कि आंध्र प्रदेश हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इम्पोर्टेंट है। एक्चुअली जब देश आज़ाद हुआ तो उसके बाद जो भी देश को जो बांटना था, देश के अंदर शासन व्यवस्था एडमिनिस्ट्रेशन को बनाए रखने के लिए देश को बांटना था, जिसके लिए कई सारे बेसेस लाए गए कि किस बेस पे देश को बांटा जाए। तो उसके लिए एक आयोग बना जिसका नाम था धर आयोग। ओके, राजेंद्र प्रसाद जी ने धर आयोग का गठन किया। धर जी जो थे सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज थे। तो इन्होंने कहा भाषा के आधार पर बांटना सही नहीं होगा, हमको एडमिनिस्ट्रेशन के हिसाब से बांटना चाहिए। तो इसकी जो इसकी समीक्षा कह सकते हैं उसके लिए बनाई गई जे बी पी समिति। जे बी पी में जवाहरलाल, पट्टाभी सीतारामैया सीतारमैया ये लोग मुख्य थे। ये समिति बनाई। इसने भी भाषा के आधार पर राज्यों की जो डिमांड है वो क्या कर दी, खारिज कर दी। तो खारिज कर दी तो उसके बाद क्या हुआ, जो तेलुगु भाषी थे, आंध्र प्रदेश जनरली तेलुगु ही बोली जाती है यहाँ पे, जो तेलुगु भाषी भाषी लोग थे इन्होंने प्रोटेस्ट किया। इन्होंने बहुत ही बड़ी मात्रा में प्रोटेस्ट किया और प्रोटेस्ट को लीड कौन कर रहे थे, श्री रामुल्लू। श्री रामुल्लू नाम था उनका, और भी एक बड़ा सा नाम था उनका, लेकिन रामुल्लू ने जनरली रामुल्लू नाम से जाना जाता था। तो उन्होंने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। तेलुगु भाषी जितने थे उन्होंने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया और अट्ठावन दिनों के आमरण अनशन के बाद जो रामुल्लू थे इनका क्या हो गया, इनका निधन हो गया, इनकी डेथ हो गई। तो डेथ के बाद बहुत ही बड़ा एक देश में वायलेंस फैलने जा रहा था भाषा के नाम पर। तो इसको कंट्रोल करने के लिए जवाहरलाल नेहरू जी ने उन्नीस सौ तिरपन में, कब, उन्नीस सौ तिरपन एग्जैक्ट डेट पूछेगी तो ए पूछेगा तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को जवाहरलाल नेहरू जी ने भाषा के आधार पर पहला राज्य गठित किया जिसका नाम क्या था, आंध्र प्रदेश। तो कब गठित हुआ, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। लेकिन जब एक्ट बन गया, आप लोग जानते हैं कि राज्य पुनर्गठन एक्ट जो बना था, अधिनियम जो बना था उन्नीस सौ छप्पन में बना था। तो जब एक्ट बन गया तो इसको एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को आंध्र प्रदेश को क्या दे दी गई, राज्य की उपाधि दे दी गई, ये आज से भारत का राज्य है। ओके, तो ये था first state of free India which formed on the basis of linguistic, okay, language के बेस पे बना हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में। ये सारी चीज़ें मैं आपको आंध्र प्रदेश के बारे में बता चुका हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पहला अंडर वाटर मेट्रो निम्नलिखित में से किस नदी से होकर गुजरने वाला है? First under water metro is to pass through which of the following rivers. Okay, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसमें आपके लिए जानना इतना ही जरूरी है कि ये हुगली नदी से पास होता है पहला अंडर वाटर मेट्रो। हुगली नदी कहाँ पे है? तो ईस्ट बंगाल में है, ईस्ट बंगाल। और शहर आपसे पूछ लेगा कोलकाता के लिए सबसे पहले मेट्रो कहाँ चली थी, तो कलकत्ता। ओके, कलकत्ता कोलकाता जो भी आप बोल लीजिए, तो यहाँ पे सबसे पहले मेट्रो चली थी। तो ये इसका हो जाएगा। हुगली नदी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको इतना जानना इंपॉर्टेंट है कि हुगली नदी कहाँ पे है, पश्चिम बंगाल में है। तो इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने की कोई खास ज़रूरत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पक्के टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश। ओके, अभी इस साल पूछा है दो हज़ार बीस में कि पक्के टाइगर रिजर्व कहाँ है, लेकिन नेक्स्ट ईयर हो सकता है कि उसी राज्य का एक दूसरा टाइगर रिजर्व पूछ ले, वो कहाँ पे है। बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बनती है कि क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है, उसी के इर्द गिर्द पूछा जाता है। तो हम क्वेश्चनों को पूरा एक्सप्लेन करके पढ़ेंगे ताकि आपसे क्वेश्चन जो है, आप अगर अपकमिंग एग्जाम में बैठ रहे हैं एंट्रेंस के, तो वो छूटने ना पाए। ठीक, तो ये इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश में पक्के टाइगर रिजर्व है। अरुणाचल प्रदेश में तीन टाइगर रिजर्व है। तीन टाइगर रिजर्व कौन कौन से हैं? नाम दफा है, का कामेंग है, और उसके बाद ये पक्के पकुई भी बोलते हैं इसको के। तो आप कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत अजीब से नाम होते हैं, लेकिन इसमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी नाम मिल जाए तो ये पक्के पकुई ये दोनों क्या है, एक ही टाइगर रिजर्व है। तो ये अरुणाचल प्रदेश के टाइगर रिजर्व हैं। और भी मैंने यहाँ पे मैप दे रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी टाइगर रिजर्व हैं देश में। तो चलिए थोड़ा देखते हैं कि टाइगर रिजर्व के पीछे का इतिहास क्या रहा है, क्योंकि ये भी थोड़ा आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो उन्नीस सौ बहत्तर में देश की पहली बाघ जनगणना हुई थी, सॉरी गणना हुई थी। तो पहली बाघों की जो गणना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। तब हमें पता चला कि हम बाघों को डिक्लाइन कर रहे हैं, बाघ जो है हमारे देश में उनकी कमी आ रही है। तो एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया। ओके, प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया, टाइगर प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया। तो इस प्रोजेक्ट के जो चीफ थे वो कैलाश सांथाल जी थे। कौन थे? कैलाश सांथाल। इनका नाम आपको याद रखना है क्योंकि इनको टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। कैलाश सांथाल जी टाइगर प्रोजेक्ट के हेड थे और इन्हीं को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। इसकी शुरुआत कहाँ से की गई? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से की गई थी, जो कि कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ पैंतीस में जब इस राष्ट्रीय उद्यान का फॉर्मेशन हुआ था तब इसका नाम वहाँ जो गवर्नर थे Hailey, George Michael Michael Hailey करके ऐसे नाम था उनका, उनके नाम पर पड़ गया था इसका हेली नेशनल पार्क। उसके बाद जब देश स्वतंत्र हुआ तो इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क पड़ गया। ले उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में एक बहुत मशहूर वहाँ के शिकारी हुए कॉर्बेट, ओके जे जेनार्ड कॉर्बेट ऐसे करके कुछ थे, तो उनके नाम पे क्या पड़ गया इसका जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान नाम पड़ गया। तो अगर आपसे पूछा जा सकता है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का पहला नाम क्या था, तो हेली, ये सबसे ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। ओके, I think ये आपको समझ में आया यहाँ तक। उसके बाद क्या है, बिगेस्ट टाइगर रिजर्व।
नागार्जुन सागर जो कि आंध्र प्रदेश में है, ये हमारे देश का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। ओके, सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? ये है Nagarjuna Sagar, Andhra Pradesh. Smallest tiger reserve की बात करेंगे तो पेंच, महाराष्ट्र का जो पेंच है ये स्मॉलेस्ट, सबसे स्मॉलेस्ट टाइगर रिजर्व है हमारे देश का। तो I think ये आपको पूरा टाइगर रिजर्व से जुड़ी हुई जितने भी फैक्ट मैंने आपको बताया आपने अच्छे से याद किया होगा। ये सारे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जितने भी सारे क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं यहीं से घुमा करके क्वेश्चन आपसे पूछेगा। तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मैथ से है। क्वेश्चन है root root two n is equal to sixty four को सॉल्व करके हमें एन का जो है वैल्यू बताना है, एन की वैल्यू बताना है। तो चलिए देखते हैं कि जब मैथ का क्वेश्चन सॉल्व करने लगेंगे तो कहीं भी रूट लगा होगा, जैसे रूट टू लिखा है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, टू की two power one upon two. Okay, ये रूट का मतलब होता है वन अपान टू, ऐसे हम लिख सकते हैं। ओके, ऐसे लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम वही चीज़ करेंगे। यहाँ पे लिखा है root two n, root two n लिखा है तो टू एन की पावर क्या लिख देंगे हम लोग, वन अपान टू, ये लिख सकते हैं, is equal to sixty four हो जाएगा। उसके बाद ये देखिए यहाँ से जो ये दोनों पावर्स होते हैं इनको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा two n अब एन अपान टू, टू की power n upon two is equal to sixty four को हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिक्सटी फोर को हम लोग लिख सकते हैं टू की पावर सिक्स, यानी हम दो को अगर सिक्स टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा सिक्सटी फोर आएगा, ये कर सकते हैं। अब यहाँ पे टू एन की power two is equal to two की पावर सिक्स आ गया। यहाँ पे ये दोनों क्या है, बीच जो है बराबर है, तो ये चीज़ हट जाएगा, ये बराबर है तो ये भी बराबर होगा, तो ये क्या हो जाएगा n upon two is equal to six, n upon two is equal to six, तो एन is equal to क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। I think आपको ये क्वेश्चन समझ में आया कैसे हमने किया। कहीं भी रूट है तो उसके पावर में हम लोग क्या लगा सकते हैं, वन अपान टू लगा सकते हैं। उसके बाद जितने भी बेस हैं, जितनी भी संख्याओं के बेस हैं उसको हमें बराबर कर लेना है, फिर वो बराबर हो जाएंगी, तो जो पावर्स हैं वो ऑलरेडी बराबर हो जाएंगे। ओके, उनको बराबर करके हम इनका मान यहाँ पे निकाल लेंगे, तो इनका मान क्या आएगा, बारह। बारह हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। ये मैंने यहाँ पे सॉल्व भी कर रखा है, आप अच्छे से सोल्यूशन देख सकते हैं, समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if two power x into eight one upon five is equal to two one upon five. ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम पिछले वाले की तरह है, ये ऐसे ही क्वेश्चन बार बार रिपीट करके पूछ लेता है, तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम उसी की तरह है। यहाँ पे इसको आपको बनाना है टू का पावर, ये तो टू का पावर है ही, इसको आप जब बना देंगे तो ये जो पावर यहाँ ऊपर आ जाएगा टू की पावर थ्री, ये थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा वन अपान फाइव से, थ्री किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा वन अपान फाइव से, तो ये फॉर्मेशन होगा टू एक्स इंटू टू की power three into one upon five is equal to two की पावर वन अपान फाइव, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें तो बराबर हो गई ना, ये यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा थ्री अपान फाइव, इसको जब हम हटाएंगे तो ये हो जाएगा थ्री अपान फाइव, तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई, बराबर हो गई।
आपने एक जनरल रूल पढ़ा होगा, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये थोड़ा सही कर लीजिएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा। ओके, तो यहाँ पे आपने जनरल रूल पढ़ा होगा कि जो आ, कहीं भी मल्टीप्लाई होती है, अगर आ, कोई भी नीचे का घात समान हो तो मल्टीप्लाई जो होता है घातें वो जुड़ जाती हैं। तो यहाँ पे दो x plus three upon five, two x plus three upon five is equal to two one upon five हो जाएगा। ये रूल है, आप अगर आपने ना पढ़ा हो तो मैं आपको रिकॉल कराता हूँ। अगर ऐसी कोई चीज़ रहेगी, ऐसी ए है ये, अगर ऐसा कोई चीज़ रहेगा तो वो ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में लिखा जा सकता है। ये क्लास नाइन्थ में I think आपने ये रूल पढ़ा होगा। तो ये ऐसे लिखा जा सकता है। तो ये जब ये चीज़ें बराबर हो गई तो ये चीज़ें भी बराबर होंगी ऊपर वाली, तो ये चीज़ बराबर कर दी जाए तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो हम लोग आ जाएगा x is equal to minus two upon five. I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है रीजनिंग से। ओके, दिया गया है ए डी आई पी, आगे क्वेश्चन मार्क है, क्या होगा। ये देखिए, इसमें आपको सब पहले सबसे पहले नंबर पता होना चाहिए किस नंबर पे आते हैं। ए आता है एक नंबर पे, डी आता है चार नंबर पे, आई आता है, आई किस नंबर पे आता है, आई आता है नाइन्थ, नाइन्थ पोजीशन है आई की, पी की है सिक्सटीन पोजीशन। अब उसके बाद क्या आएगा, पहले यहाँ पे देखिए क्या हुआ, यहाँ पे प्लस तीन किया गया है, फिर उसके बाद क्या गया है प्लस फाइव किया गया है, फिर उसके बाद क्या किया गया है प्लस सेवन किया गया है। तो ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पे क्या किया जाएगा, नाइन किया जाएगा प्लस। ओके, ये बहुत ही जनरल सी बात है कि यहाँ पे जो सीरीज चली है उसके हिसाब से यहाँ पे नाइन प्लस किया जाएगा। जब हम सिक्सटीन में नाइन प्लस कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा आंसर ट्वेंटी फाइव। और ट्वेंटी फाइव को कौन सी संख्या रिप्रेजेंट करती है इंग्लिश अल्फ़ाबेट में, आ, क्या रिप्रेजेंट करता है, वाई। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, वाई हमारा सही आंसर हो जाएगा। I hope आपको क्लियर आए। सबसे पहले आपको इनका पता करना है कि इनका जो अंकीय मान है वो कितना होगा और उसमें क्या सीरीज़ लगी हुई है। ऐसे कर लेंगे तो आप रीजनिंग क्वेश्चन ईजिली लगा सकते हैं। ये क्वेश्चन ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन होते हैं, अगर आपके अंदर थोड़ी भी क्रिएटिविटी है तो ये क्वेश्चन आप ईजिली लगा सकते हैं। यहाँ पे यही चीज़ें पलट के रख देनी होती है, तो ये ऐसे हम रखेंगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, अगर हम डी वाला फोर्थ वाला रखेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके, डी वाला अगर हम यहाँ पे आकृति रख देंगे तो आकृति हमारी पूरी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चनों में क्या करते हैं, इसमें कई सारी कॉन कई सारे कॉन्सेप्ट लगे होते हैं। जैसे अगर छोटे से बड़े की तरफ चलता है, कभी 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 सीधा तिरछा ट्रायंगुलर, कभी कई कॉन्सेप्ट लगते हैं। लेकिन अगर ऐसी आपको संख्याएं देखने को मिले जो छोटी बड़ी ऐसी होती रहती हैं तो वहाँ पे आपको क्यूब और रूट का कॉन्सेप्ट ढूंढना है। ओके, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ है, ये यहाँ पे एक डिब्बे वाला कॉन्सेप्ट लगा है, ये कॉन्सेप्ट हम लोग लगाएंगे। ओके, एक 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 जो बॉक्स है उसको देखेंगे।
तो यहाँ देखिए एक एक का क्यूब हुआ है एक, लेकिन यहाँ से थोड़े ना क्लियर होता है कि यहाँ पे क्यूब ही किया गया है। ये पैटर्न सिमिलर दिखना चाहिए, तीनों बॉक्सेस में सिमिलर दिखना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे थ्री का थ्री का क्यूब कर दिया है तो ट्वेंटी सेवन हो गया है। ऐसे ही यहाँ पे भी किया गया है, सेवन का क्यूब कर दिया गया है, थ्री फोर्टी थ्री हो गया है। तो तीनों में सिमिलर पैटर्न दिख रहा है, तो फोर्थ में भी वही पैटर्न होगा। तो फोर्थ में पैटर्न होगा तो फाइव का अगर हम क्यूब कर देंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव का क्यूब करेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो रीजनिंग में कुछ नहीं, रीजनिंग में आपको अपना प्रेजेंट ऑफ माइंड दिखाना है। अगर आपके अंदर अच्छी प्रेजेंट ऑफ माइंड और सोचने की शक्ति है तो रीजनिंग आपको आ, आपको आ, आपकी रीजनिंग बहुत अच्छे मार्क्स देकर जाएगी और एक भी क्वेश्चन आपका रीजनिंग का छूटने नहीं पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंग्लिश वालों के लिए है। ओके, इंग्लिश के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके अवनीश सर I think करा रहे हैं, वो तो वो तो करा ही रहे हैं। यहाँ पे मैं एक दो क्वेश्चन इंक्लूड कर देता हूँ, लेकिन वहाँ आपकी स्पेशल क्लासेस चल रही हैं इंग्लिश के लिए, आप उसे ले सकते हैं। ओके, तो वर्ड है इंटाइक और फैटिग्यू। ओके, फटीग और इंटाइक ये दो वर्ड हैं। ओके, तो इनका मतलब क्या होता है, तो इस वर्ड का मतलब होता है लुभाना, लुभाना या लुभावना। ओके, तो इसका मतलब होता है लुभावना, तो इसका क्या हो जाएगा सही, अट्रैक्ट। क्या हो जाएगा, अट्रैक्ट। इस वर्ड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा थका होना, थकान, टायर्डनेस, तो इसका क्या हो जाएगा, टायर्डनेस, थकान। इन दोनों वर्डों के बारे में मैंने यहाँ डिटेल में लिखा है, आप पढ़ सकते हैं दोनों वर्डों के बारे में कि इनका रियलिटी में मीनिंग क्या होता है। एंटाइक का लुभावना होता है, दूसरे वर्ड का मीनिंग होता है बहुत ज़्यादा extremely tiredness resulting from mental और फिजिकल एक्सर्टन एक्सर्शन और इलनेस। ओके, तो इन दोनों वर्डों को आप इजीली पढ़ सकते हैं यहाँ पे। चलिए हिंदी वालों के लिए दो क्वेश्चन देख लेते हैं। हिंदी वालों के लिए इनमें से कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है, हवा का पर्यायवाची कौन सा शब्द नहीं है। तो सबसे पहले हमें जानना जरूरी है कि हवा का पर्यायवाची कौन कौन से शब्द हैं। तो हवा के पर्यायवाची पे हम लोग जाएंगे तो हवा, पवन, समीर, अनिल, वात, मारुत, वायु, ये सारी क्या हैं, हवा की पर्यायवाची हैं। तो यहाँ पे देखिए अनिल भी हो गया, समीर भी हो गया, पवन भी हो गया, बचा क्या, अनल। तो अनल किस चीज़ की है, तो अनल जो है अग्नि की है। अनल, हुतासन, ये सब जो पर्यायवाची हैं ये अग्नि के पर्यायवाची शब्द हैं। और हवा की पर्यायवाची कौन कौन सी हैं, अनिल, समीर, पवन, वायु, ये सारी चीज़ें क्या हैं, हवा की पर्यायवाची हैं। लेकिन क्वेश्चन डिमांड क्या कर रहा है, क्वेश्चन डिमांड कर रहा है कि हवा का पर्यायवाची नहीं है, तो अनल जो है ये हवा की पर्यायवाची शब्द नहीं है। वन थर्टी सेवन देखते हैं, इनमें से मौन का विलोम शब्द कौन सा है, मौन का विलोम शब्द कौन सा है। तो मुखर, मुखर शब्द का अर्थ होता है जो बहुत, जो बोलता रहे, बोलने वाला। मौन का मतलब होता है जो बहुत ही ज़्यादा शांत रहे, अंदर से बाहर से दोनों तरफ से बहुत शांत आदमी, वो मौन कहलाता है। मुखर जो होता है वो हमेशा बोलता रहता है, बहुत मुखर आदमी होता है। आपने कभी कभी कहते हुए सुना होगा कि वो लड़का बहुत ज़्यादा मुखर है, तो ये चीज़ें हो जाएंगी। तो मौन का मतलब होता है अंदर बाहर, इंटरनल एक्सटर्नल दोनों मौन है, शांत है। तो मुखर का मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा बोलने वाला। तो ये आपके क्वेश्चन थे, दो क्वेश्चन मैंने इंग्लिश के कराए, दो मैंने आपको हिंदी के कराए क्वेश्चंस। इंग्लिश के लिए मैं आपको फिर से बता दूं, स्पेशल क्लासेस आपकी चल रही हैं, उन्नीस सर I think ले रहे हैं आपकी स्पेशल क्लासेस इंग्लिश के लिए, उसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कराए जाते हैं, तो वो क्लासेज आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्पेशली रीजनिंग के भी मैंने क्वेश्चन आपको कराए, तीन क्वेश्चन, और दो क्वेश्चन मैंने आपको मैथ के कराए, और जी के जी एस के भी मैंने आपको तीन क्वेश्चन कराए और अच्छे से एक्सप्लेन करके कराए। I think आपको क्लियर हुआ होगा ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है। एट लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, आपको क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि अरुणाचल प्रदेश के तीन टाइगर रिजर्व्स का क्या नाम है। मैंने आपको बताया था पीछे, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि क्या नाम है, कौन से तीन टाइगर रिजर्व हैं अरुणाचल प्रदेश में, उनके आपको नाम लिखने हैं। ओके, उनके आपको क्या लिखने हैं, नाम लिखने हैं। और एक क्वेश्चन मैं आपको और दे रहा हूँ जिसको आपको सर्च करके आ, कहीं किताबों से गूगल ना करें तभी अच्छा होगा, क्योंकि किताबों से आप देखेंगे तो आप उस उद्यान के बारे में देखेंगे तो आपको और भी सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। गूगल से आप देखेंगे तो वही चीज़ एग्जैक्ट पता चलेगी, आप यहाँ पे कमेंट कर देंगे। गूगल बुरा नहीं है, मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन अगर किताब से देखेंगे तो आपको और भी टाइगर रिजर्व्स के बारे में पता चल जाएगा। आपको बताना है काजीरंगा कहाँ पे है। ओके, काजीरंगा के बारे में आपको बताना है, और आपको बताना है अरुणाचल प्रदेश के तीन टाइगर रिजर्व और काजीरंगा किस राज्य में है। ओके, इसको आपको बताना है। तो ये क्वेश्चंस का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कमेंट बॉक्स में आप जवाब ज़रूर दिया करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट करता है और ये अच्छा लगता है आपका इंटरेक्शन देके क्लास के प्रति। मैं आपको बता दूं, अगर आप क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं ऑनलाइन कोर्सेज़ के लिए तो आप इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हम कुछ लड़कों को जिन्होंने नेक्स्ट टाइम जो कुछ स्टूडेंट्स थे उन्होंने कमेंट किया था और उनके अच्छे आंसर्स आए थे, उनको देखते हैं। इतने स्टूडेंट ने जो भी मैंने क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन था गांधी जी ने करो या मरो, डू और डाई का जो स्लोगन था वो कहाँ पे दिया था और कब दिया था। ओके, तो उसके बारे में देखिए बहुत सारे लड़कों ने डिटेल्ड में लिखा है, तो मैं आपको बता दूं जितना भी आपको आंसर के बारे में पता रहे हो आप लिख दीजिए कीजिए। ओके, इससे क्या होता है आपको वो चीज़ें याद होने लगती हैं। और कुछ लोगों ने बहुत ही शॉर्ट लिखा है, लेकिन मैं अप्रिशिएट करता हूँ सभी के आंसरों को, क्योंकि आपने अच्छा किया, आपने आंसर दिया। हाँ, कुछ लड़के होते हैं देख के चले जाते हैं, आंसर नहीं देते, तो आंसर देना आपको ज़रूरी है, ऐसा नहीं। और आपको आंसर के बारे में जितना भी पता हो वो सारी चीज़ें आप लिख दीजिए करिएगा। इससे पता चलता है कि आपका इंटरेक्शन क्लासेस के प्रति कैसा है और आप अपनी पढ़ाई को किस लेवल पे लेके जा रहे हैं। तो टिल then thank you.